नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।
आपका जो पेपर रहेगा वो 21 मार्च को रहेगा हिंदी का।
वार्षिक परीक्षा पेपर 2023 कक्षा 11वीं हिंदी।
सभी कक्षा नई वाले स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, वार्षिक परीक्षा का जो पेपर है हिंदी का, एमपी बोर्ड की बात कर रहे हैं हम।
यहाँ से आ रहे हैं पेपर सभी के, कोई गलती मत करना। यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ मैं पेपर पूरा आपका कक्षा 11वीं का हिंदी का, जो वार्षिक पेपर 2022-23 की परीक्षा का है।
सभी स्टूडेंट्स क्लास इलेवेंथ वाले जुड़ जाइए लाइव क्लास में और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए। पूरा का पूरा पेपर रहेगा 80 नंबर का, जिसका पूरा सॉल्यूशन हम आज के इस वीडियो में करेंगे।
वीडियो को अगर आपने देखना स्टार्ट कर दिया है तो वीडियो को छोड़कर बीच में मत जाइएगा। एक भी क्वेश्चन यदि आपका बाहर चला जाए तो मुझे आकर बता देना, मेरा नाम बदल देना अगर एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर चला जाए तो।
जल्दी से सभी दोस्तों लाइव क्लास में जुड़ जाइए और अपने सभी दोस्तों को शेयर करिए, क्योंकि स्टूडेंट्स इसमें हम जो देखने वाले हैं पूरा पेपर आपको 21 तारीख को देखने को मिलेगा।
बस अब आप लोगों का कर्तव्य है, दायित्व है कि वीडियो को आप लास्ट तक देखें। अगर बीच में आप छोड़कर चले गए और बाद में आकर मेरे से बोला कि ये क्वेश्चन नहीं आया तो फिर मत बोलना, क्योंकि वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 11वीं हिंदी 2022-23 सेशन का आपका।
चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। पहले क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं, देखिएगा।
कबीर ने ईश्वर के कितने स्वरूपों को माना है? कबीर कबीर ने ईश्वर के कितने स्वरूपों को माना है? तो कबीर दास जी कितने हैं बताइए, इस संसार में कबीर कितने हैं? अरे आप बोलोगे कबीर तो सर एक ही है, तो बस एक ही स्वरूप को तो माना है। कबीर जब एक है तो उन्होंने एक ही स्वरूप को माना है, तो कबीर ने ईश्वर के स्वरूप को माना है एक। मीरा अपना सर्वस्व मानती है, मीरा अपना सर्वस्व मानती है, तो मीराबाई ने सब कुछ छोड़ दिया था, किसके लिए? श्री कृष्ण के लिए। तो सब कुछ अपना किसे मानती है? तो मीरा सब कुछ अपना मानती है श्री कृष्ण को। अगला क्वेश्चन, कवि के पिता एक बार में दंड लगाते थे, तो कवि के जो पिता थे वो एक बार में बताइए कितने दंड लगाते थे? ठीक है, जल्दी से बोलेंगे सभी। हाँ, 260, 260 लगाते थे। अगला क्वेश्चन, चौपाई में प्रत्येक चरण में मात्राएं होती है, तो चौपाई के चौपाई, चौपाई कितनी बार चौपेंगे भैया? सोलह सोलह बार, सोलह। तो चौपाई में जो मात्रा होती है वो सोलह सोलह मात्रा होती है। चौपना, चौपना का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज़ लगाते हैं ना अपन खेतों में, चोबना बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? चोबना। मान लो ये तुम्हारा खेत है, इसमें आप कुछ चोब रहे हैं, तो कितनी बार चोबेंगे आप? सोलह सोलह। कितनी बार तो चोपेंगे? सोलह सोलह बार चोपेंगे, तो आपका पूरा खेत क्या कर जाएगा? भर जाएगा, है ना। ये ट्रिक्स ऐसा याद रखना। चौपाई, तो कितनी बार चौपाई? सोलह बार। अगला क्वेश्चन, चंपा के पिता का नाम, तो चंपा के पिता का नाम बताना है यहाँ पर। चंपा के पिता का नाम था सुंदर। क्या नाम था? सुंदर। और माधुर्य वर्ण गुण में वर्णों की होती है। दोस्तों माधुर्य गुण में वर्णों की क्या होती है? कोमलता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन बिल्कुल आपको बहुत ही मज़े देने वाला है। आप तो बस वीडियो को लास्ट तक देखते जाओ, याद कराने की जिम्मेदारी हमारी है। रिक्त स्थानों की पूर्ति उचित शब्दों का प्रयोग कर कीजिए। देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति उचित शब्दों का प्रयोग कर कीजिए। तो दुनिया सोती थी पर दुनिया की जागती थी क्या? जीभ। क्या जागती थी? जीभ। आंसर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मियाँ नसरुद्दीन किस्म की रोटी बनाने के लिए मशहूर थे? तो मियाँ नसरुद्दीन किस्म की रोटी बनाने में मशहूर थे छप्पन। कितने प्रकार की? छप्पन प्रकार की रोटी बनाने के लिए क्या थे? मशहूर थे। ऑप्शन मिल गया आपको छप्पन। अगला क्वेश्चन, लॉर्ड कर्जन ने भारतवासियों को गर्म तवे पर की भांति नचाया? पानी की बूंदों की तरह नचाया। खाली स्थान में क्या लिखोगे? पानी की बूंदों की तरह। भारत शब्द भाषा का है, तो भारत जो है वो जो है गुरुमुखी, गुरुमुखी भाषा का है। धनराम दर्जे तक ही स्कूल का मुंह देख पाया था। जो धनराम थे वो तीसरे दर्जे तक ही स्कूल का मुंह देख पाया था। और एकांकी अंक की विधा है, एकांकी एक अंक, क्या लगाओगे? एक, एक अंक की क्या है? विधा है। अगला क्वेश्चन चौथा, सातवां, सॉरी, जामुन के पेड़ के नीचे दबे आदमी को दाल भात ने खिलाया था। किसने खिलाया था? तो जामुन के पेड़ के नीचे दबे आदमी को दाल भात ने खिलाया था। किसने? माली ने। किसने खिलाया था? माली ने। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखेंगे। कितने बच्चे मेरे जो रोज़ लाइव क्लास में जुड़ते हैं, कितने जुड़ चुके हैं मुझे कमेंट में बता दें। जितने स्टूडेंट्स हमारे इस लाइव क्लास को देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चों को, अपने दोस्तों को, अपने भाई बहनों को शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, अपने सभी भाइयों को शेयर कर दो। सही जोड़ी मिलाना है। और कौन-कौन दोस्त डेली लाइव क्लास को देखता है कमेंट बॉक्स में बताना है, जल्दी से बता दीजिए मुझे। आपके लिए हम एक से एक वीडियो लेकर आने वाले हैं ऑल सब्जेक्ट के, तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन कॉल पर ज़रूर कीजिएगा। सही जोड़ी बनाइए, ठीक है, सही जोड़ी बनाना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अलंकार को काव्य की क्या माना है? आत्मा माना है। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म क्या कहलाते हैं? अलंकार। जहाँ वास्तविक विरोध ना होते हुए भी विरोध का क्या हो? आभास हो, वहाँ पर विरोधाभास अलंकार होता है। व्यंजना शब्द शक्ति के प्रकार शाब्दी और आरती। काव्य आनंद को कहा जाता है रस, और समास के भेद होते हैं छः। ये हो गई हमारी जोड़ी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर और, और एक शब्द में उत्तर यहाँ पर देंगे। ठीक है, गलती नहीं करना किसी प्रकार की, बिल्कुल आपको टेंशन लेने की एक परसेंट भी आवश्यकता नहीं है। बस जो वीडियो आप लोगों के लिए ला रहे हैं उन वीडियोस को आप देखिए, बहुत अच्छा स्कोर करके आप आओगे।
एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं जाएगा। ठीक है, किस काल को स्वर्ण युग कहा जाता है? आप सभी जानते हैं, आप लोगों ने यदि स्कूल गए हैं, कोचिंग गए हैं तो आपने पढ़ा होगा किस काल को स्वर्ण युग कहा जाता है। तो आप लिख लीजिए यहाँ पर भक्ति काल को। क्या लिख लेंगे? भक्ति काल को। अगर नहीं भी गए ना तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर नोट करिएगा, याद कीजिएगा। भक्ति काल को क्या कहा जाता है? स्वर्ण युग कहा जाता है। छंद कितने प्रकार के होते हैं? छंद कितने प्रकार के होते हैं? अगर ये क्वेश्चन आपको परीक्षा में मिले तो आप छंद ऑप्शन में मिले, अगर आपको मिले एक दो तीन तो आप तीन लगाएंगे, नहीं तो वैसे आप छंद कितने लगाएंगे? दो लिखेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, श्रृंगार परक रचनाओं में कौन सा गुण होता है? तो जो अगर कोई श्रृंगार से संबंधित कोई रचना लिखी गई है तो उसमें कौन सा गुण पाया जाता है? उसमें माधुर्य गुण पाया जाता है। हम सभी जानते हैं कौन सा गुण, माधुर्य गुण पाया जाता है, मतलब मधुरता वाला गुण। राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि कौन है? आप सभी भी जानते हैं राम की सबसे जो महत्वपूर्ण भक्ति करने वाले जो कवि हैं वो कौन है? तुलसीदास। कौन है? तुलसीदास। लिख लीजिएगा तुलसीदास, करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, समस्त रसों और रचनाओं में जो चित्त को सूखे ईंधन में अग्नि के समान शीघ्र व्यक्त करे वो प्रसाद गुण है। ये वाक्य किस साहित्यकार का है? देखिए, समस्त रसों और रचनाओं में जो चित्त को सूखे ईंधन में अग्नि के समान शीघ्र व्यक्त करे वो प्रसाद गुण है। ये वाक्य आचार्य विश्वनाथ का है। किसका है? विश्व। भैया ऐसा वाक्य तो कौन बोल सकते हैं? विश्वनाथ जी ही कह सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, ज्ञान मार्गी शाखा के कवि कौन है? तो ज्ञान मार्गी शाखा के जो कवि हैं वो है कबीर दास। कबीर, इन्होंने ईश्वर का स्वरूप कितना माना है? कमेंट करके बताइए। अभी बताया था मैंने ऊपर, ताकि आप लोगों को मैं पूछ सकता हूँ क्या आपको याद है या नहीं। बताइए, कबीर दास जी ने ईश्वर का स्वरूप कितना माना है? एक, दो, तीन, चार। अगला क्वेश्चन है, रामचरितमानस के रचनाकार का नाम क्या है? तो रामचरितमानस के रचनाकार का नाम है तुलसीदास। क्या नाम है? तुलसीदास। अगला क्वेश्चन लिखेंगे आप सभी, सत्य फत्य देखेंगे यहाँ पर, गड़बड़ किसी प्रकार की नहीं करना है। सत्य पूरे यहाँ पर आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे सत्य फत्य। लता के गानों में करुण रस विशेष प्रभावशाली रीति से व्यक्त होता है, तो ये क्या होता है आपका सत्य। और भारतीय संगीत शास्त्र का मुख्य मुख्य वाद्य सितार रहा है, ये है आपका असत्य। ठीक है, Sorry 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 Lata के गाने में करुण रस विशेष, करुण रस कहाँ रहा है लता जी के उसमें, ठीक है, ये भी आपका सत्य होगा, दोनों असत्य है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन तीसरा वाला, कुएं की खुदाई और एक विशेष तरह की चिनाई करने वाले दक्षतम लोग चेलवांजी अथवा जेज चेजारो कहलाते हैं। तो ये बिल्कुल बात आपकी करेक्ट है, तीसरा वाला जरूर आपका सत्य होगा। साहित्य संगीत कला से विहीन मनुष्य साक्षात बिना पूंछ के पशु के समान होता है, बिल्कुल सत्य है, ठीक है। अगला, अग्नि का पर्यायवाची कृषाणु है, ये भी आपका क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। नौ दो ग्यारह होने का अर्थ वापिस होना है, असत्य। नौ दो ग्यारह होने का अर्थ तो भाग जाना होता है। और सभी जितने भी मेरे ग्यारहवीं वाले बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, मुझे बताइएगा नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ भाग जाना है, तो इसका वाक्य में प्रयोग सभी जितने भी बच्चे लाइव क्लास में जुड़ रहे हैं और जो नहीं जुड़ रहे हैं बाद में इस वीडियो को देखेंगे वो भी कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि नौ दो ग्यारह होने मुहावरे का वाक्य में प्रयोग क्या होगा। प्रयोग करके बताना है, अर्थ तो मैंने बता दिया भाग जाना। इसका मैं देखना चाहूँगा कि आप लोगों को मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करना आता है नहीं आता है। अब देखना इस वीडियो को हज़ारों लोग देखेंगे लेकिन कमेंट दो चार पाँच बच्चे ही करेंगे, क्योंकि उनको याद है वही पढ़ रहे हैं। तो जिसको याद है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। अब मैं आपको छः से लेकर तेईस तक का पूरा सॉल्यूशन, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा होने वाला है, ये आपको टेलीग्राम पर देने वाला हूँ। टेलीग्राम कहाँ है हमारा? हमारा इसी नाम से टेलीग्राम है, free Sanskrit coaching classes Biaora नाम से टेलीग्राम पर सर्च करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। तो आप वहाँ पर जाइएगा और ये पीडीएफ प्राप्त कर लीजिएगा। छः से लेकर कहाँ तक, तेईस तक पूरा सॉल्यूशन के साथ आपको मिल जाएगा। तो ऑल स्टूडेंट क्लास इलेवेंथ वाले आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, या टेलीग्राम की हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है, ठीक है, वहाँ पर जाइएगा और अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो साथियों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, ज़बरदस्त वीडियो और लाएंगे आप लोगों के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आने के बाद वीडियो को अभी तक लाइक भी नहीं करा है तो एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे हम मोटिवेट हों और आप लोगों के लिए और अच्छे वीडियो लेकर आ सकें। आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे थे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और आपका गुड नेम, प्यारा सा नाम ज़रूर बता कर जाइएगा। धन्यवाद।